स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Roshan Sah Study Point पे। और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 12th class political science का samplepaper. ठीक है, ये जो सीबीएसई बोर्ड 2022-23 के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए samplepaper जारी किया गया है। और ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप इस वीडियो को देखने के बाद क्वेश्चन पेपर के पैटर्न को समझ पाएंगे कि 2022-23 जो आपका फरवरी मार्च में जो एग्जाम होने वाले हैं उसमें पोल साइंस का क्वेश्चन पेपर का पैटर्न किस तरीके से रहने वाला है, मतलब मॉडल क्या रहेगा उसका, क्वेश्चन पेपर किस तरीके का तैयार किया जाएगा। ठीक है, इसके अलावा अगर आंसर की की हम बात करें तो मेरे को पता है कि बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करेंगे कि सर इसका आंसर की भी आप प्रोवाइड कराएं, वो भी हिंदी मीडियम में। तो ये क्वेश्चन पेपर और आंसर की दोनों ही आपको हिंदी मीडियम में प्रोवाइड कराया जाएगा। ठीक है, उसके लिए आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि मैं चाहता हूं कि पहले हम सिलेबस को कंप्लीट कर लें, है ना। क्योंकि सिलेबस के कंप्लीट करने के बाद क्या है ना कि आप ये जो samplepaper है आपको पता है कि पूरा सिलेबस के ऊपर बनाया गया है। ऐसा नहीं है कि जो मिड टर्म में जो सिलेबस आ रहा है सिर्फ उसी के आधार के अकॉर्डिंग है, क्योंकि पूरा जो टोटल सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग ये samplepaper तैयार किया गया है। तो आपको जब चैप्टर आप सभी चैप्टर को समझ जाएंगे ना तो क्वेश्चन पेपर को आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो मैं चाहता हूँ कि पहले हम सिलेबस को कंप्लीट करें, उसके बाद हम इसके आंसर की को देखें। आज की इस वीडियो में हम इसके पैटर्न को समझने वाले, क्वेश्चन पेपर का क्या पैटर्न रहेगा। तो सबसे पहले देखिए आपका जो एग्जाम है पॉलिटिकल साइंस का कितने मार्क्स का होगा, 80 मार्क्स का, है ना। और समय कितना दिया जाएगा, 3 घंटे का समय रहेगा। अब हम अगर बात करें कि भाई सभी क्वेश्चन आपके लिए क्या रहेंगे, अनिवार्य है, सभी क्वेश्चन करना है आपको। इसके अलावा 1 से लेके हम 12 तक की अगर हम बात करें, 1 से 12 तक 1 मार्क्स के क्वेश्चन है, यानी कि ये मल्टीपल चॉइस यानी कि एमसीक्यू क्वेश्चन होंगे। ठीक है, इसके अलावा हम बात करें 13 से लेकर 18 तक तो ये 2 मार्क्स के क्वेश्चन रहने वाले हैं। और जितने भी क्वेश्चन होंगे 2 मार्क्स वाले उसको आपको 50 वर्ड्स में आंसर करने हैं, मतलब 50 शब्दों में आपको उत्तर देने हैं इसके। इसके अलावा हम बात करें 19 से लेके क्वेश्चन नंबर 23 तक की, तो ये 4 मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे और ये क्वेश्चन आपको 100 वर्ड में करने हैं। ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इतने में आपको निपटाने हैं। उसके बाद हम बात करें 24 से लेके 26 तक, तो 24 से लेके 26 तक के जो क्वेश्चन है उसमें आपका पैराग्राफ होंगे, है ना, पैसेज होंगे, आपके कार्टून होंगे और मैप। ठीक है, इस पे आधारित क्वेश्चन रहने वाले हैं। इसके अलावा हम बात करें 27 से लेके 30 तक, तो ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि 6 मार्क्स के रहेंगे। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई ये क्वेश्चन, क्योंकि जो स्टूडेंट अच्छे स्कोर करना चा-, अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो 6 मार्क्स के क्वेश्चन अगर आपका एक भी खराब हो गया तो समझ लो रिजल्ट आपका डाउन हो जाता है फिर। ठीक है, और सब, सभी जितने भी छः, छः मार्क्स के क्वेश्चन दे रखे हैं सब में क्या होगा, ऑप्शन होगा आपके पास, 2 क्वेश्चन होंगे उसमें से एक आपको करने होंगे। तो एक बार हम देख लेते हैं क्वेश्चन क्वेश्चन पेपर को हम देख लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे, पा रहे हैं 1 से 12 तक क्या है, सभी एमसीक्यू क्वेश्चन है। और सेक्शन बी की बात करें तो सेक्शन बी में आपको पता है 2 मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, ते-, 13 से लेकर 18 तक। उसके बाद सेक्शन सी में 4 मार्क्स के क्वेश्चन रहने वाले हैं 19 से लेकर 23 तक। डी में आपका पैराग्राफ होगा, है ना, पैसेज यानी कि, और इसके अलावा आपका मैप, और मैप के बाद आपका कार्टून भी होगा इसमें, तो इस तरीके से रहेगा। उसके बाद आगे जाएंगे हम सेक्शन ई, सेक्शन ई में जितने भी क्वेश्चन है वो कितने मार्क्स के रहने वाले, सिक्स मार्क्स के। और आप देख सकते हैं कि सभी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है तो यहाँ पे दो क्वेश्चन दिए गए हैं, इसमें से कोई एक क्वेश्चन आपको करने होंगे, है ना। अट्ठाईस में भी दो क्वेश्चन है, तो जितने भी छः मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे सब में दो क्वेश्चन होंगे, उसमें से एक आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो इस तरीके से टोटल क्वेश्चन की संख्या कितनी हो गई, तीस। तीस क्वेश्चन है। सभी क्वेश्चन अनिवार्य है, सभी क्वेश्चन को करना जरूरी है आप लोगों के लिए। बाकी आंसर की के लिए आप दिक्कत ना ले, हिंदी मीडियम में आपको आंसर की प्रोवाइड कराऊंगा, क्वेश्चन पेपर जिसको हिंदी में ट्रांसलेट करके क्वेश्चन और आंसर दोनों आपको प्रोवाइड कराऊंगा बहुत ही जल्द। तो टेंशन ना ले आप लोग, अपनी स्टडी को करते रहे, कंटिन्यू रखें यार। और जो भी अभी स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि जिन्होंने अभी तक स्टडी स्टार्ट नहीं की है, सेल्फ स्टडी में है, सेल्फ स्टडी की बात कर रहा हूँ, यूट्यूब पे आप जितनी मर्जी वीडियो देखें लेकिन आप सेल्फ स्टडी करें। सेल्फ स्टडी में आप बुक रीडिंग कर सकते हैं, है ना, आप खुद से नोट्स बनाएं। बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं कि Roshan Sah Study Point पे जो नोट्स है वो मतलब प्रोवाइड तो कराया जा रहा है, हम कुछ पैसे चार्ज करते हैं, लेकिन आप, मैं तो ये कहता हूँ कि भाई आप लोग खुद से नोट्स बनाएं, ठीक है, बुक रीड करें, नोट्स बनाएं, बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। और कुछ ना कुछ रोज़ कुछ ना कुछ टॉपिक आप ज़रूर पढ़ें। ऐसा नहीं है कि आप अपने एग्ज़ाम का इंतज़ार करें कि भाई एग्ज़ाम का डेट आएगा तभी हम पढ़ेंगे, तो उस समय आप प्रेशर में आ जाओगे और सही से आपकी स्टडी नहीं हो पाएगी। तो अभी से ही थोड़ा थोड़ा आप स्टडी करते रहे। बाकी मिलते हैं फिर आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, अपना ख्याल रखें।